वेल्कम बेक एब्रिवन वेल्कम टू सिब्ल सर्फिस स्टड़ी यूपी पीएसी प्रिलेम्स 2020 की टेस्ट सीरीज चल लही थी दस टेस्ट कंप्लीट हो गए थे यह हैं टेस्ट नमबर 11 चलिए स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट है प्रेशन सारे के सारे अच्छे से रिविजन करिएगा तो कोश्य नमबर 11 है निमनलिखत कत्षनों पर विचार कीजिए साउथ कोरिया चीन के साथ अपने स्थलिय सीमा साजी करता है लेकिन नौर्थ कोरिया के साथ नहीं करता कोरोना वायरस के समाचारों की सुर्खियों में रहा बुहान विच्व मांचित्र पर चीन के पस्चमी छोर पर इस्थित है देखें साउथ कोरिया नहीं बलकि नौर्थ कोरिया जो है वो चीन के साथ अपनी सीमा साजी करता है लेकिन साउथ कोरिया नहीं करता तो गलत है पहला में रहा बुहान जहां से कोरोना कोविड-19 शुरू हुआ विश्व मांचित्र पर चीन के पश्चमी छोर पर इस्थित नहीं है गलत है दूसरा स्टेट्मेंट भी यह पूर भी छोर पर इस्थित है तो कौन सा करेक्ट है इसमें कोई भी करेक्ट नहीं है इसकांसर हो जागा आप आप्सन नंबर डी तो देखें यह है चाइना का मैप यह यलो बाला जो है चीन आए अब आ जब आजाते है यहांपर इस्टेट्मेंट क्या था के साउथ कोरिया चीन के साथ सीमा साजी करता है लेकिन नॉर्थ कोरिया नहीं जबकि उल्टा है नौर्थ कोरिया चीन के Kannadasha गलतें दोनों के स्टेट्मेंट कोशन नुम्च नम्बर टू है निम्लेक देशों में से पुर्तगाल गिन के साथ सीमा बनाता है पुर्तगाल की सीमा किसके साथ लगी है देखे स्विट्जर लेंड तो काफी पश्चिम में है मतलब पूरब की तरफ है इससे तो लगी नहीं है फ्रांस से भी नहीं लगी है केबल स्पेंड से लगी है तो इसका अंसर हो जागा अपसा नमबर ए वन उनली तो देखे दिख रहा होगा आपको यह स्पेंड इतना है और यह पूर्टगाल केबल इसी से लगी है बस वागी फ्रांस तो इधर गया और स्विट्चर लेंड कहां चला गया स्विट्चर लेंड यह है काफी पूरब की तरफ है कोश्य नमबर थरी है पश्यमी एसिया के देशों को पश्यम से पूरब के करम में रखिये मैप जरूरी है जब गरफी के प्रश्णों के लिए माइंड में मैप चलना चाहिए अगर सामने आखों के सामने प्रश्ण है तो आपके तो सबसे पहले आपने देखा होगा मैप में सबसे पहले क्या है सबसे पहले क्या है इसमें तुर्की है यह इराक है देखिए इराक तो है नहीं सबसे पश्यमें इरान भी नहीं है इरान तो सबसे पूरब में है ना तो सबसे उस तरफ चलें तो सबसे पहले है तुर्की त तर्की के बाद है सीडिया सीडिया के बाद है अराक अराक के बाद है इसका अंसर होजाएगा अपसे नमबर अचीएतर नवुद्वी कैकår तो यह आजाएगा देखिए सीरिया, और आगे जाना है फिर उसके बाद आगे इराक, फिर है इरान, तो आजाएगा तुर्की, सीरिया, इराक और इरान, यह नहीं ओप्सन नमबर भी, कुशन नमबर फोर है, पश्चमी, एसी आई देश, सौधी अरेबिया, नमलिखित किन देशों से, चारो और से घिरा है, किन किन देशों से घिरा है, सौधी अरेबिया, देखिए सौधी अरेबिया है यहाँ पर, अब ओमान यहाँ पर है, फिर यमन है इस तरह से, तो यमन हो हो गया, ओमान हो गया, जॉर्डण भी है यहाँ पर, तो जॉर्डण भी हो गया, एराक यह यू एई, इराक, तो सारे के सारे हैं इसकांस रोजागारडी 123 और फाइब, तो देखें, यह है साओधी अरेबिया यह है देखे अब ऊपर है जॉर्डन और इराक यह इस शेत्र में है और यूए इधर है नीचे ओमान है यह और यमन है यह तो चाहओ तरफ से किरा सारे के सारे हैं तो डी हो जाएगा इस कांसर कुश्य नुमबर फाइब है नम लिखे तो यूरोपी है देश हो अब उनकी राजधानियों के संदर में कौन सा सही सुमयलित है बताईए इस्पेइन की तो कैपिटल सबको पताओगी मेडरेड है पुर्टगाल की लिजबन है क्या यह करेक्ट है पुर्टगाल की लिजबन ह इसकी कैपिटल वर्ण नहीं है वर्ण तो स्वीटल लेंड की एना इटली की तो रोम है तो फौर को एलिमिनेट कर दीजे इसका आंसर हो जाएगा केबल एक दो और तीन तो देखिए देश राजधानिया स्पेन की है मैडरेड पॉर्टगाल की लिजबन है इटली की सोफि साथ सबसे लंबी इस्थली सीमा है किस देश की स्वीडन के साथ सबसे लंबी स्थली सीमा साज़ी होती है इसमें के आइसलेंड तो पस्चिम मैं यह तो अलग हो गया पुरा अब डेनमार्क फिनलेंड से भी कहीं ज़्यादा है नौरवे की तो इसका अंसर हो जगा अपसन और फिन्लेंड की उतनी का हैं फिन्लेंड तो यहीं से स्टार्ट हो रहा है इतना यह चलिए तो इसका अंसर क्या हो जाएगा नौर्वे कोश्य नुम्बर सहबन है नम लिखित में से कौन से देश हिंद महासागर के साथ 30 सीमा बनाते हैं इंडियन ओशियन देखाओगा फिर आपने अफरीका की कंट्री लग रही है तो सारी अफरीका का अफरीका के इस तरफ इंडियन ओशियन है और इस तरफ क्या है पैसिफिक यानि इस वाले एरिये में जो देश होंगे वही करेक्ट होंगे तो साथ अफरीका सबसे दक्षिड में यहां है यहां तो है करेक्ट है फिर सोमालिया यहां है यह भी लगाता है फिर मोजामबेक यहां है तो यह भी है तंजानिया भी है यहां तंजानिया मोजामबेक पर तो यह भी है जिंबा में नहीं है क्योंकि जिंबा वह यहां पड़ जाता ना जिंबा मुझा बे कबर कर लेता ह। मतलब लगने नहीं देता इसकी 30 सीमा इंडियन ओशियन से तो फोर को एलिमिनेट कर दीज़े जहां पर फोर आपो नहीं होगा इसका अंसर हो जाएगा 1235 1235 मतलब अपसन नुबर सी तो देखिए यह है इंडियन ओशियन अब यहां दक्षण अफरीका साउथ अफरीका यह फैला है यहां तक तो यह है एक उसके बाद यह देखिए मोजांबिक है मोजांबिक है मोजांबिक को कब नीचे कवर कर लिया इसने जिंबाबे आने ने दिना इस तरही यहां पर तटिये सी मज़ की तो साउथ अफरीका हो गया उपर मोजांबिक हो गया मोजांबिक से उपर यह तंजानिया देखिए यहां तंजानिया से ऊपर उपर चलेंगे सबके map आप अच्छे से देखा किजिए माइंड में उनको रट लीचे तो इस तरफ से सुरू करके यहां तक सुरू करना है तो केनिया भी नहीं है तर तो मिस्र विस्ट्र है सबसे लाश्ट में तो केनिया यहां है तो देखे सबसे पश्चिम में इधर की तरफ जो है यहां पर तो हापको मुरक्को मिलेगा मुरक्कोद के बाद अलजीरिया उसके बार लीबिया फिर इजप्ट यहां पहँ है व्हों इसको मिस्र बोलते हिंदी में तकान से रहे जगा यह हैं लिए आघे की तरब चलेंगे मिलेगा अलजीरिया और फिर सबसे एंड में statement 9 Ne Gust में से कौन से देश वोत्सवाना को चारो और से घेर हुए है वोत्सवाना कहां का कंट्री है अफ्रीका कॉंटिनेंट का कंट्री है तो वोत्सवाना यहां यहां चारो तरब फैले है नामी भिया फैला है अंगोला भी फैला है जाम भिया भी फैला है और दक्षन अफ्रीका भी फैला जिम्बाबी भी फैला है तो इसका अंसर क्या हो जाना चाहिए उप्स नुम्बर सी हो जाना चाहिए ए और बी दोनों यह डी नहीं होगा तो देखें यह है वोत्सवाना वोत्सवाना से लगा है नामी बिया भी और यह अंगोला भी आ गया देखें उपर से जांबिया भी आ गया जिम्बाम्बे भी आ गया साउत अफरीका भी आ गया और यह क्या है साउत अफरीका तो यहां तक फैला है ना पुरा तो साउत अफरीका, जिंबाम्बे, जाम्बिया, अंगोला और नामिविया नामिविया, अंगोला, जिंबाम्बे और जाम्बिया यह है और यह है साउत अफरीका, पांच के पांच है Question number 10 है Horn of Africa का कौन सा देश हिंद महासागर के साथ 30 सीमा बनाता है या हिंद महासागर तक फैला है एक ही बात है कुछ ही पूछा जा सकता है घुमा फिरा कर पहली बात तो Horn of Africa में कौन कौन से कंट्री आते हैं ये भी एक important question अलग से पूछा जा सकता है तो इसकी ट्रिक है सीड है इसका कोड मतलब सोमालिया, इरिट्रिया, इथोपिया और डी फोर जिबूती जिबूती को डी से लिखते हैं ना हिंदी में तो जैसे लिखते हैं तो जिबूती है, इरिट्रिया है, इथोपिया, सोमालिया अब जो सटा है इंडियन ओशियन से वो इन में से है सोमालिया तो इसका अंसर हो जागा अपसे नमबर ए तो देखिए यह है इंडियन ओशियन नीचे अब यहां पर यह है देखिए सोमालिय इंडियन ओशियन से यह सब इंडियन ओशियन ही तो है और इथोपिया तो कबर अब आकी जिबूती यह है और इरिट्राइ यहां से देखिया रेड सी है आ रहा है उपर से तो यह तो होगा नहीं तो इसका आंसर क्या हो जाएगा पर यह है सूमालिया तो होर न फॉट्रिका जो कंट्री है जो इंडियन ऊसियन तक फैला है तो उसका अंसर हो जगा सोमलिया तो दस प्रश्ण ते इंपोर्टेंट थे एड किये गए थे इन प्रश्णों को अच्छे सा रिविजिन कीजेगा और कोशिस कीजेगा मैप देखने की जो ग्रफी के बहुत सारे प्रश्ण मैप देखकर बन जाते हैं यानि प्रश्ण कर स धन्यवाद